जियोग्राफिकल मैप्स आपने बहुत ज़्यादा देखे होंगे, स्पेशली ये कोविड नाइन्टीन के दिनों के अंदर। वो जियोग्राफिकल मैप्स जो डेटा को शो करते हैं लोकेलिटी की बेस पे या जियोग्राफिकल लोकेशन की बेस पे, वो चुटकियों में कैसे बनाए जाते हैं यूजिंग tableau, वही सिखाने वाला हूँ। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अमार तुफैल और मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। वो तुम सीख रहे हो ना, यही चाहिए बस। Let's jump into it. Screen आपके सामने, हमने पिछले लेक्चर में ये बार प्लॉट बनाया था। मैं यहाँ पे एक नई शीट ऐड करता हूँ। अब इस दफ़ा यहाँ पे न्यू वर्कशीट ऐड की है, इसका नाम रख देता हूँ ज़ीरो फाइव और इसका नाम जो है हम रख देते हैं से फॉर एग्जांपल जियो प्लॉट। ठीक है, मैं इसको जूम आउट करता हूँ और यहाँ पे आपके सामने ये डेटा मौजूद है। आपको जूम जो प्लॉट बनाने के लिए आपको ये वाला डेटा चाहिए होगा जिसके साथ जी I S का टैग लगा होता है, यानी कि ऐसा डेटा जिसके साथ ये वाला टैग हो, ये जो दुनिया सी बनी हुई है, ठीक है, ये वाली दुनिया सी, कंट्री नेम हो गया, फिफ्थ स्टेट कोड हो गया, एंड then state abbreviation हो गया, जिप कोड हो गया। इस तरीके से आप डेटा को लगा के उसको आप अच्छे तरीके से प्लॉट में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं कंट्री नेम्स को लेके आता हूँ और कंट्री नेम्स को उठा के रोज़ के अंदर मैं फिट करता हूँ। ये कंट्री नेम्स आ गए। अब ज़ाहिर बात है डेटा को इस तरह के प्लॉट को बनाने के लिए हमें सिर्फ कंट्री नेम्स नहीं चाहिए, we need something else. और वो क्या है, मैं यहाँ पे आता हूँ, यहाँ पे आने के बाद मैं यहाँ पे एडमिशन टोटल जो है उन पे क्लिक कर लेता हूँ और एडमिशन टोटल्स को उठा के मैं इसको कॉलम्स के अंदर पेस्ट कर देता हूँ। अब आपके सामने ये बार प्लॉट तो बन गया था सिंपली इसी चीज़ का। आपने क्या करना है, अपनी राइट साइड पे जाना है। राइट साइड पे जाने के बाद आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। ये दो किस्म के ज्योग्राफिकल प्लॉट्स हैं, एक के अंदर आप सिंबल मैप ट्राई करते हैं और एक के अंदर आप मैप्स के साथ खेलते हैं। ठीक है, सो मैं एक जियो लोकेशन आपको चाहिए होती है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। It will take some time और कुछ इस तरीके से आपको प्लॉट बना के दे देगा। क्योंकि सारी यूनिवर्सिटीज़ का डेटा जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर है, इस वजह से सिर्फ और सिर्फ यूनाइटेड स्टेट्स का डेटा आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन पे आता है और आप इस प्लॉट को देख भी सकते हैं, व्यू भी कर सकते हैं। And this is how you can also play with the plot. यहाँ से जूम इन जूम आउट भी कर सकते हैं and you can also do some kind of use these kind of tools और आप हर एक लोकेलिटी की बेस पे भी देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं वाशिंगटन में देखना चाहता हूँ क्या स्टेटस है, so I can zoom directly into that. तो यहाँ पे इस तरीके से आप इस प्लॉट को देख सकते हैं और यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे न्यू यॉर्क लिखता हूँ, न्यू यॉर्क स्टेट आ जाएगी मेरे सामने। So you can actually create these kind of plots by clicking on that one. और यहाँ पे अगर आप क्लिक करें तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप पैन भी कर सकते हैं, समथिंग लाइक this, मतलब आपने पैन करना है राइट या लेफ्ट, तो आप वो भी कर सकते हैं। और यहाँ पे आप सेलेक्ट भी कर सकते हैं, रेक्टेंगुलर सिलेक्शन है, रेडियल सिलेक्शन है और इनके शॉर्टकट भी दिए हुए हैं। किस तरीके से शॉर्टकट दिए हैं अगर आप गौर करें, यहाँ पे जूम पे क्लिक करूँगा तो जूम हो जाएगा, इस पर क्लिक करूँगा तो पैन, और यहाँ पे मेरे पास शॉर्टकट इसका जो है एफ है, और जूम का जी है, और फिर हमारे पास एच ए है, एस है, डी है। और इसी तरीके से रीसेट मैप हो जाएगा हमारे पास अगर मैं रीसेट करना चाहूँ, and this is how it looks like. लेकिन ये कोई इतना ख़ास जचा नहीं है, जमा नहीं है। रीज़न क्या है कि हमने एक कॉलम ऐड किया, रो ऐड कर दिया। What if we can actually click on this one on the other map. मैं इस पर क्लिक करता हूँ मैप पे, नाउ यू विल सी कि वो उस हिसाब से कलर होके आपके सामने आएगा डेटा जो आपके पास मौजूद है। तो ये लोकेलिटी की बेस पे आपके पास डिफरेंट किस्म का जो डेटा है वो आपके सामने आ गया। मैं इसको दोबारा से क्लिक करता हूँ और आप ये चेक करें, सम ऑफ एडमिशन हमारे पास आ रहा है। मैं एवरेज पे क्लिक करता हूँ, it will change and so on and so forth. आपके सामने ये सारी की सारी चीज़ें इस तरीके से मीन, मीडियन, मॉड और सम की बेस पे चेंज होती जाएंगी। You can also change the colour type. For example अगर मैं यहाँ पे एडिट कलर करके कोई और कलर चूज़ करना चाहता हूँ, यानी कि मैंने यहाँ से एक पूरी की पूरी क्या चीज़ सेलेक्ट करना होता है ऑटोमेटिक भी कर सकता हूँ, और यहाँ से मैं कलर रेंज भी सिलेक्ट कर सकता हूँ। मैं ऑरेंज को सिलेक्ट करता हूँ, usually people use orange, so you can see this kind of change here. ठीक है जी। सो इस तरीके से आपकी हर एक लोकेलिटी जो है वो कंट्री जो है वो यहाँ पे जो है उसका डेटा जो है वो आपने प्रिंट कर दिया है। इसके अलावा आप और डेटा को भी देख सकते हैं, जैसे यहाँ पे कंट्री नेम है और इसकी बेस पे कुछ और डेटा भी अवेलेबल होगा आपके पास, तो स्टेट एब्रीविएशन की बेस पे भी आप कर सकते हैं, जिप कोड की बेस पे भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे जिप कोड लगाता हूँ and we can also play with the zip code as well. तो ये जिप कोड की बेस पे सेपरेट हो चुका है data. I mean you can play with this data set और आप इस तरीके से कोई भी प्लॉट बना सकते हैं। ये तो एक छोटा सा प्लॉट था। अब वर्ल्ड पॉपुलेशन का भी इसी तरीके से पूरे का पूरा प्लॉट बना सकते हैं, विच विल लुक अमेजिंग। नहीं यकीन आता तो वर्ल्ड पॉपुलेशन का डेटा उठाएं और उसके ऊपर प्लॉट बना के चेक करें। See you in the next one. Like, share, subscribe ज़रूर कर दिया करें, because everything matters here.